Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं बनाऊंगी मेरे स्टाइल से prawn kasha. तो आप प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखना और अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड subscribe करना मत भूलना।
सो, मेरा प्रॉन क्वांटिटी है हाफ़ के जी तो उसके हिसाब से मैं मीडियम साइज़ का चार प्याज ली हूँ, उसको मैं कट कर रही हूँ अभी। तो अभी हम प्रॉन को मैरिनेट करेंगे, इसके लिए मुझे हाफ़ टी स्पून हल्दी और हाफ़ टी स्पून मिर्च और एक टीस्पून गरम मसाला और बिरयानी मसाला एनीथिंग आप डाल सकते हो। डाल के उसको अच्छे से मिक्स करना है और उसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा दही, दो टीस्पून दही और half teaspoon ginger garlic paste डाल के अच्छे से उसको मिक्स करना है। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी मैं इसको ढक के रख दूँगी फिफ्टीन मिनट के लिए। मैरिनेशन से क्या होता है ना, प्रॉन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। सो, अभी कढ़ाई गर्म हो गया है तो अभी मैं उसमें डालूँगी ऑयल। ऑयल मैं अपनी क्वांटिटी के हिसाब से थोड़ा कम ली हूँ, पर आप थोड़ा ज़्यादा ले सकते हो। अभी मैं दो दालचीनी स्टिक डाला है मैंने और पाँच लौंग डाला है और तीन इलायची डाला है। अभी इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। अभी ऑनियन को अच्छे से फ्राई करना है और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो तेज़पत्ता।
एक सीक्रेट है, खाना बनाने के टाइम में हमेशा खुश रहा करो, खाना बहुत अच्छा बनेगा, सच बता रही हूँ।
सो, मेरा ऑनियन अच्छे से फ्राई हो गया है, वो गोल्डन कलर जैसा हो गया है। तो अभी मैं इसमें एक टीस्पून डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक पेस्ट। अभी एक टीस्पून मैंने मिर्च डाला और एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून जीरा और एक टीस्पून धनिया। बस इतना ही मसाला चाहिए इसके लिए। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक डाल के टेस्ट वाइज आपका जितना लगेगा, उसके बाद हाफ कप पानी डाल के इसको अच्छे से पकाना है। जब ऑयल छोड़ दे तो आपको क्या करना है, एक टीस्पून आपको शुगर डालना है, चीनी डालना है। चीनी डालने के बाद इसको अच्छे से आप कसो। कसने के बाद जैसे ऑयल छोड़ दे उसके बाद आपको वो मैरिनेट किया हुआ प्रॉन उसको सारा डाल देना है उसमें। फिर डाल के अच्छे से मिक्स करो। मिक्स करने के बाद और हाँ, मैं यहाँ पे वो मैरिनेट वाला पानी भी यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सा पानी ऐड करके मैंने वो पानी निकाला है। सो, अभी मैं इसको अच्छे से कसूँगी, बहुत अच्छे से, इतना अच्छे से कसना है कि वो ऑयल सारा बाहर आ जाए। तेल छोड़ दिया है मस्त। अभी मैं इसमें हाफ कप पानी डालूँगी। इसको डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसको मैं टेन मिनट के लिए पकाऊंगी। तो अभी मैं इसको ढक्कन लगा के अच्छे से टेन मिनट के लिए पकाऊंगी। फिर देखो कितना अच्छे से वो ऑयल वॉयल सब कुछ ऊपर आ रहा है और मेरा प्रॉन भी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है और इसको खाने के लिए तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। सो, अभी इसमें थोड़ा सा कोरिएंडर डाल देना है। कोरिएंडर लीफ डालने के बाद उसको एक मिनट तक ऐसे ही गर्म में रखना है ताकि उसका सारा स्मेल वो ले ले। अभी मेरा रेडी है खाने के लिए, तो अभी मैं इसको सर्व कर रही हूँ और अभी देखो कैसा हुआ है।